Hello and welcome back to my YouTube channel, hope are all doing well. तो आज हम डिस्कस करेंगे Himachal के कुछ क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस आप सभी को पता है कि आपके प्रीवियस exams में पूछे गए हैं और संभावना है कि आपके आने वाले exams में पूछे जा सकते हैं। इससे पहले हम पार्ट 44 यानी कि 44 वीडियोज़ ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हमने सिर्फ और सिर्फ Himachal के क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा हुआ है। तो अगर आपने वो वाली वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पर Himachal questions करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। बाकी आज हम पार्ट नंबर 45 को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चंस को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सो क्वेश्चन नंबर 121 की अगर बात करें, Parangla pass is located in which mountain range of Himachal Pradesh? तो Himachal Pradesh की किस पहाड़ी श्रृंखला में परांगला दर्रा स्थित है? तो परांगला दर्रा कहाँ पर है? तो वो है जास्कर रेंज में। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से आपको कुछ और भी दर्रे नोट में रखने हैं। तो कुछ और दर्रों की अगर बात करें जिनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है लाहौल को भरमौर से जोड़ने वाले दर्रे। तो लाहौल को भरमौर से कौन-कौन से दर्रे जोड़ते हैं वो आपको ध्यान में रखना है। तो इनमें एक तो आ जाता है कुगती दर्रा, ये आपको पता चल गया। एक आ जाता है छोबिया दर्रा, ये भी आपको पता चल गया। और एक आ जाता है कालीछो दर्रा। तो तीन दर्रे मैंने आपको बताए, कुगती दर्रा, छोबिया दर्रा और कालीछो दर्रा। ये तीनों दर्रे जो है तो लाहौल को भरमौर से जोड़ने का काम करते हैं। अब कुछ और दर्रों की अगर बात करें जिनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है वारू दर्रा। ये आजकल जो है तो एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो वारू दर्रा किस किस को जोड़ने का काम करता है? तो यह कांगड़ा को चंबा से जोड़ने का काम करता है। बेसिकली कांगड़ा के धर्मशाला को यह चंबा से जोड़ने का काम करता है। उसी प्रकार आपसे तामसर दर्रा पूछा जाता है कि तामसर दर्रा किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है? तो यह कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। उसी प्रकार आपसे दुलची दर्रा पूछा जाता है कि यह किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है? तो यह कुल्लू जिले में पड़ता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब दर्रों में एक आ जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट पादरी दर्रा, ये आपसे बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो पादरी दर्रा चंबा को जम्मू से जोड़ने का काम करता है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दो क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि शिमला को, शिमला को उत्तराखंड से जोड़ने का काम कौन सा दर्रा करता है? तो वो करता है चांसल दर्रा। और दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि किन्नौर को गढ़वाल से जोड़ने का काम कौन सा दर्रा करता है? तो वो करता है चरांग दर्रा। ये दो पॉइंट्स भी आपको ध्यान में रखने हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बताए, ये सारे के सारे आपको ध्यान में रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 122 की बात करें, Nagru mountain peak is located in which district of Himachal Pradesh? तो Himachal Pradesh के किस जिले में नागरू पहाड़ी अवस्थित है? तो वह कहाँ पर है? तो वह है मंडी जिले में। आप सभी ने एक क्वेश्चन पढ़ा होगा कि मंडी जिले की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो मंडी जिले की सबसे ऊंची चोटी जो है तो नागरू पहाड़ी ही है, यही भी आपको ध्यान में रखना है।
और इसकी हाइट भी आपको पता होनी चाहिए यह कितनी हाइट पर है, तो जो चौवालीस सौ मीटर की हाइट पर है, ये भी आपको पता चल गया। अब कुछ और जिस प्रकार आपसे मंडी का पूछा गया है उसी प्रकार आपसे लाहौल स्पीति का भी पूछा जा सकता है, कुल्लू का भी पूछा जा सकता है। तो लाहौल स्पीति की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वो है मनीरैंग। और कुल्लू की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वो हो जाएगी डीबी वोकरी। कौन सी हो जाएगी? डीबी वोकरी। अब इसी प्रकार आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है Himachal Pradesh की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, और दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है Himachal Pradesh की सबसे कम ऊंचाई पर स्थित चोटी कौन सी है। तो सबसे अधिक की अगर बात करें तो वह शिला चोटी हो जाएगी, जो कि कहाँ पर है? तो यह किन्नौर जिले में है और इसकी टोटल हाइट कितनी है? तो वो है सात हज़ार छब्बीस मीटर। और सबसे कम ऊंचाई पर स्थित जो चोटी है वह कौन सी है? तो वह हमीरपुर जिले की अवाह देवी चोटी हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? हमीरपुर जिले की अवाह देवी चोटी। इसकी टोटल हाइट कितनी है? तो इसकी टोटल हाइट है ग्यारह सौ मीटर। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर बताया, ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ से आप एक क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट करके बताओ। सोलन, सोलन जिले की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है वो आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा वन ट्वेंटी थ्री है। Rahla water spring is located in which district of Himachal Pradesh. तो Himachal Pradesh के किस जिले में राहला पानी का सोता अवस्थित है? तो वह कहाँ पर है? तो वह है कुल्लू जिले में। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अब कुल्लू जिले में कुछ एक चश्मे, कुछ एक झरने हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो कुल्लू जिले में एक तो है वशिष्ठ। वशिष्ठ ये गर्म पानी का स्रोत है, पहले तो आपको यही याद नोट रखना है कि यह हॉट वाटर स्प्रिंग है। फिर आपसे पूछा जाता है खीर गंगा। खीर गंगा भी कहाँ पर है? तो वह भी कुल्लू में है और ये भी हॉट वाटर स्प्रिंग है। फिर आपसे कसोल पूछा जाता है। कसोल भी कहाँ पर है? तो ये भी कुल्लू में है और ये भी हॉट वाटर स्प्रिंग है। मणिकर्ण भी आपसे पूछा जाता है, तो ये भी कहाँ पर है? कुल्लू में है और ये भी गर्म पानी का ही स्रोत है। और कान की बाली का अर्थ होता है मणिकर्ण, ये भी आपको ध्यान में रखना है। फिर आपसे पूछा जाता है राहला, जो कि आपसे यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया था। तो एक पॉइंट आपको इसके बारे में ध्यान में रखना है कि राहला कहाँ पर है, तो यह कुल्लू के मनाली में है और यह ठंडे पानी का स्रोत है। ठंडे पानी का जो है तो झरना है, ये आप यहाँ पर कह सकते हैं। उसके बाद आपको ध्यान में रखना है कलत हो गया और बहना हो गया, तो ये भी कुल्लू जिले में कुछ एक झरने हैं। कुछ और भी अगर चश्मों या फिर झरनों की अगर बात की जाए, जिनमें एक तो आ जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट तत्ता पानी। तत्ता पानी कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है मंडी जिले के करसोग में, ये आपको पता चल गया। एक आपसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है लुनानी, लुनानी वाटर स्प्रिंग ये कहाँ पर है, किस जिले में है? तो ये है कांगड़ा जिले में और ये एक ठंडे पानी का स्रोत है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद आपसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है भागसूनाथ, ये कहाँ पर है? तो ये भी कांगड़ा के मैकलोडगंज में है और ये भी एक ठंडे पानी का स्रोत है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बताए जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। अगला question, question number one twenty four, Mukila glacier is located in which district of Himachal Pradesh. तो Himachal Pradesh के किस जिले में मुकिला हिमनद स्थित है? तो वह कहाँ पर है? तो वह है लाहौल स्पीति में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बट आपको एग्जैक्ट पता होना चाहिए कि ये जो मुकिला हिमनद है यह लाहौल स्पीति में किस वैली में स्थित है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि यह भागा वैली में स्थित है। तो बहुत बार आपसे क्वेश्चन घुमा करके पूछा जाता है कि मुकिला हिमनद कहाँ पर है और ऑप्शंस आपको जो है तो लाहौल स्पीति की वैलीज दे दी जाती हैं, तो वो भी आपको ध्यान में रखनी है कि यह भागा वैली में स्थित है।
अब लाहौल स्पीति में ही एक और वैली है जो कि है चंद्रा वैली। तो चंद्रा वैली में भी कुछ एक ग्लेशियर हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो उनमें एक तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर। कौन सा आ जाता है? बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर। बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर कहाँ पर है? तो यह लाहौल स्पीति की चंद्रा वैली में स्थित है। और Himachal Pradesh का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? तो वह भी बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर ही है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब इससे एक और क्वेश्चन बनता है कि कब इस ग्लेशियर ने चंद्रा वैली में भारी तबाही मचाई हुई थी? तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि 1936, 1936 में इस ग्लेशियर ने चंद्रा वैली में भारी तबाही मचाई हुई थी और इसी कारण जो है तो चंद्रताल झील का भी निर्माण हुआ था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। चंद्रा वैली में ही एक और ग्लेशियर है जिसका नाम है गेफांग। तो गेफांग ग्लेशियर भी कहाँ पर है? तो वो भी चंद्रा वैली में ही है। तो गेफांग ग्लेशियर से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गेफांग ग्लेशियर की जो आकृति है वह किसके जैसी है? तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि गेफांग ग्लेशियर की जो आकृति है तो वह स्विट्ज़रलैंड के मैटरहॉर्न पर्वत की आकृति जैसी है। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ये दो तीन पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बताए जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में बनते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 125 है। Bhadal is a tributary of which river in Himachal Pradesh? तो Himachal Pradesh में भादल नदी किसकी सहायक नदी है? तो यह किसकी सहायक नदी है? तो यह रावी नदी की सहायक नदी है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर बात आई है रावी नदी की। तो रावी नदी की जो भी इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ हैं वो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। ज़्यादा वर्डन हम यहाँ पर आप पे डालेंगे नहीं, बस हम यहाँ पर जो है तो सहायक नदियाँ ही देखेंगे। तो रावी की सहायक नदियों में भांदल आ जाता है, तांतगिरी नदी आ जाती है, छतरानी नदी हो गई, सियूल नदी हो गई, साल हो गई, बुढ़िल हो गई, तुंडाह खड्ड हो गई, चनेड़ खड्ड हो गई। तो ये सारी की सारी किसकी सहायक नदियां हैं? तो यह रावी नदी की सहायक नदियां हैं। ऑप्शन बी में है सतलुज। तो सतलुज की सहायक नदियां भी देख लेते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सतलुज की सहायक नदियों में बसपा नदी आ जाती है, स्पीति नदी हो गई, नोगली खड्ड हो गई, मुलगांव नदी हो गई, सरियाली खड्ड हो गई, गंबर खड्ड हो गई, अली खड्ड हो गई, कशांग नदी हो गई। तो ये कुछ सहायक नदियाँ आती हैं सतलुज नदी की सहायक नदियाँ, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, रावी नदी की टोटल लेंथ कितनी है और ये Himachal Pradesh में कितना बहती है वो आप नीचे कमेंट्स में बताओ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126 की बात करें, Jahangir visited Kangra in which year? तो जहांगीर ने कांगड़ा की मुलाकात कब ली थी, यानी कि जहांगीर कांगड़ा कब आया था? तो यह अपनी पत्नी नूरजहां सहित जो है तो कांगड़ा आया था 1622 में। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो इसका पूरा का पूरा सिनेरियो हम यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से जहांगीर कांगड़ा या किस तरह से जहांगीर ने कांगड़ा को कैप्चर किया था। तो बिल्कुल स्टार्टिंग से हम चलेंगे, आपने बिल्कुल ध्यान से सुनना है। तो देखो स्टार्टिंग से अगर बात करें तो जहांगीर ने कांगड़ा को जीतने के लिए सबसे पहले योजना बनाई थी 1615 में। कब बनाई थी? 1615 में। तो कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जहांगीर ने कांगड़ा को जीतने के लिए सबसे पहली बार योजना कब बनाई थी? 1615 में। और 1615 में जहांगीर ने पंजाब के निजाम मुर्तजा खां और नूरपुर के सूरजमल को जो है तो कांगड़ा को कैप्चर करने के लिए भेजा था, लेकिन यह जो है तो असफल रहा था। बाद में फिर से जहांगीर ने 1617 में सूरजमल और शाह कुली खान मोहम्मद तकी को भेजा।
इसमें क्या हुआ, इसमें जो है तो सूरजमल ने विद्रोह कर दिया और ये भी मतलब असफल ही रहा। अब विद्रोह कर दिया तो विद्रोह को दबाने के लिए जहांगीर ने अहमदाबाद से राजा विक्रमाजीत, जिनको सुंदर दास राय रायन भी कहा जाता है, तो उनको जो है तो इस विद्रोह को दबाने के लिए भेजा। और इसी बीच क्या होता है, 1619 में 1619 में सूरजमल की मृत्यु हो जाती है। अब जिस तरह सोलह 1619 में सूरजमल की मृत्यु हो गई तो बाद में चल करके 5 सितंबर, बिल्कुल डेट्स आपको एग्जैक्ट पता होनी चाहिए, 5 सितंबर 1619 को मुगलों ने जो है तो कांगड़ा को घेर लिया। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया कि कांगड़ा को घेर लिया, इसमें जो है तो बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, घेरा कब और कांगड़ा को जीता कब, ये आपको ध्यान में रखना है। और कांगड़ा को घेर लिया 5 सितंबर 1619 में, लेकिन जो है तो 16 नवंबर 16 नवंबर 1620 को जो है तो कांगड़ा किला मुगलों द्वारा जीत लिया गया। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि कांगड़ा किला जो है तो मुगलों द्वारा कब घेरा गया था और कब जो है तो जीता गया था। घेरा और जीता, यहाँ से बहुत से क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं और ये जो वर्ड्स का सारा खेल होता है, इसी वर्ड्स के चक्कर में जो है तो कुछ एक स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया, बता दिया कि 16 नवंबर 1620 को जो है तो कांगड़ा किला मुगलों द्वारा जीत लिया गया। बाद में चल करके जहांगीर जो है तो अपनी पत्नी सहित कांगड़ा आया था 1622 में। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 127 की बात करें, the old name of Nalagarh was, तो नालागढ़ का पुराना नाम क्या था? तो नालागढ़ का पुराना नाम था हिंडूर। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब ऑप्शन बी में है बनेड़, तो बनेड़ किसका पुराना नाम था? तो यह सुंदर नगर का पुराना नाम था। ऑप्शन सी में है कहलूर, तो कहलूर जो है तो बिलासपुर का पुराना नाम था। उसी प्रकार आपसे ब्रह्मपुर पूछा जाता है, ब्रह्मपुर जो है तो भरमौर का पुराना नाम था। देवरा जो है तो जुब्बल का पुराना नाम था। धमेरी जो है तो नूरपुर का पुराना नाम था। कीरग्राम यह बैजनाथ का पुराना नाम था। शोणितपुर यह सराहा का पुराना नाम था। तो ये भी आपको कुछ एक पॉइंट्स यहाँ पर पता होने चाहिए। सो क्वेश्चन नंबर 128 की बात करें, who was elected the chairman of the territorial council set up in 1956 in Himachal Pradesh. तो Himachal Pradesh में 1956 में गठित प्रादेशिक काउंसिल का सभापति किसे चुना गया था? अब देखो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी क्वेश्चन से संबंधित दो तीन क्वेश्चन और भी पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टेरिटोरियल काउंसिल की। आपको पहले यही पता होना चाहिए कि इसकी स्थापना कब की गई थी। इसकी स्थापना की गई थी 1956 में। इसी से संबंधित दूसरा दूसरा क्वेश्चन बनता है कि टेरिटोरियल काउंसिल को समाप्त कब कर दिया गया था, एबलिश कब कर दिया गया था। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन की बात करें, Himachal Pradesh में 1956 में गठित प्रादेशिक काउंसिल का सभापति किसे चुना गया था? तो वह ठाकुर कर्म सिंह को चुना गया था। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब ठाकुर कर्म सिंह से भी क्वेश्चन बनता है कि ठाकुर कर्म सिंह मंडी जिले के कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो पहले तो आपको ध्यान में रखना है कि यह मंडी जिले के चच्योट से संबंधित है। कहाँ से? चच्योट से संबंधित है। अब ये क्वेश्चन जो है तो एग्जैक्ट हमीरपुर बोर्ड में पूछा गया है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। यहाँ पर हमने देख लिया कि टेरिटोरियल काउंसिल की स्थापना 1956 में की गई थी।
दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ये जो टेरिटोरियल काउंसिल थी, तो टेरिटोरियल काउंसिल को समाप्त करके इसे विधानसभा में कब जो है तो परिवर्तित कर किया गया था? तो 1963, उन्नीस में जो है तो टेरिटोरियल काउंसिल को समाप्त करके इसे विधानसभा में परिवर्तित किया गया था। ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि आपको ध्यान में रखना है। बाकी देखो वीडियोज़ अगर आपको हेल्पफुल लगती हैं तो जरूर से वीडियोज़ को लाइक कर दिया करो। बाकी अभी तक अगर आपने हमको टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर फॉलो कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी देखो लिंक कई बार चलता नहीं है तो आपको सिंपली टेलीग्राम पे जाना है और at the rate Letsprepare2 search करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। उसी प्रकार आपको Instagram पे जाकर के Letsprepare2together search करना है। अगर कोई क्वेरी होगी तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 129 की बात करें, Mandi division in Himachal Pradesh comprises of how many districts? तो Himachal Pradesh में मंडी विभाग कितने जिलों से मिलकर बना है? तो सबसे पहले डिवीज़न की अगर बात करें, Himachal Pradesh में टोटल डिवीज़न कितने हैं? तो कितने हैं? तो वो हैं तीन। अब वो कौन कौन से हैं? तो इनमें एक तो आ जाता है मंडी, एक आ जाता है शिमला और एक आ जाता है कांगड़ा। तो ये तीन डिवीज़न हैं। अब इन तीन डिवीज़न में कितने कितने ज़िले जो है तो शामिल हैं वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो मंडी ज़िले की अगर बात करें, मंडी ज़िले में कितने ज़िले आते हैं? तो वो आते हैं पाँच। कितने आते हैं? पाँच ज़िले। शिमला में कितने आते हैं? तो वो आते हैं चार। और कांगड़ा में कितने आते हैं? तो वो आते हैं तीन। ये आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर यही आपसे पूछा गया है कि मंडी डिवीज़न में कितने जिलों का, कितने जिलों को मिलाकर जो है तो मंडी डिवीज़न बना हुआ है। तो यहाँ पर हमने देख लिया कि पाँच जिलों को मिलाकर के मंडी डिवीज़न जो है तो बनाया गया है। अब वो पाँच जिले कौन कौन से हैं वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो इनमें एक तो आ जाता है मंडी, एक आ जाता है बिलासपुर, एक आ जाता है हमीरपुर, एक आ जाता है कुल्लू और एक आ जाता है लाहौल स्पीति। तो इन पाँच जिलों को मिलाकर के जो है तो मंडी डिवीज़न बनाया गया है। उसी प्रकार शिमला डिवीज़न की भी बात करें, शिमला डिवीज़न में चार जिले आते हैं, तो वो चार जिले कौन कौन से हैं? तो इनमें शिमला आ जाता है, सोलन आ जाता है, सिरमौर हो गया और किन्नौर। इन चार जिलों को मिलाकर के जो है तो शिमला डिवीज़न बनाया गया है। उसी प्रकार कांगड़ा की अगर बात करें, कांगड़ा डिवीज़न जो है तो तीन जिलों से मिलकर जो है तो बना हुआ है। तो वो तीन जिले कौन कौन से हैं? तो इनमें एक तो कांगड़ा ही आ जाता है, एक चंबा आ जाता है और एक ऊना आ जाता है। ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ये सारे के सारे जिले भी आपको ध्यान में रखने हैं कि कौन सा डिवीज़न किस जिले में जो है तो आता है, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 130 है, the first Lokayukta of Himachal Pradesh was. तो Himachal Pradesh के प्रथम लोक आयुक्त कौन थे? तो वो थे justice T V R Tatachari. Option यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, लोकायुक्ता अधिनियम, Himachal Pradesh में लोकायुक्त अधिनियम जो है तो कब पारित किया गया था? 1983 में यह पारित किया गया था। अगर प्रेजेंट की अगर मैं आपसे पूछूँ कि प्रेजेंट में हमारे लोकायुक्ता कौन है, प्रेजेंट में Himachal Pradesh के लोकायुक्ता कौन है, तो वो हो जाएंगे सी बी बरोवालिया। कौन हो जाएंगे? सी बी बरोवालिया। और एक और करंट का क्वेश्चन मैंने आपको बताया हुआ था कि प्रेजेंट में है हमारे यानी कि Himachal Pradesh के चीफ सेक्रेटरी कौन है, तो वो हैं प्रबोध सक्सेना। और यह कौन से बैच के आईएएस ऑफिसर हैं? तो यह 1990 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, Doctor Y S Parmar Kisan Swarozgar Yojana in Himachal Pradesh was introduce in which year? तो Himachal Pradesh में डॉक्टर वाई एस परमार किसान स्वरोजगार योजना किस वर्ष जो है तो दाखिल की गई थी? तो किस वर्ष जो है तो इसको दाखिल किया गया था? 2014 में। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कुछ और भी जैसे योजनाएँ हैं, जैसे कि Himachal में दूध गंगा योजना, यह कब स्टार्ट हुई थी? तो ये हुई थी 2009 में। किसकी सहायता से इसको लॉन्च किया गया था? तो नाबार्ड की सहायता से जो है तो इसको लॉन्च किया गया था, ये भी आपको ध्यान में रखना है। नाबार्ड की फुल फॉर्म आपसे बहुत बार पूछी जाती है, national bank for agriculture and rural development, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? 12 जुलाई 1982, ये मैं आपको बहुत बार बताता रहता हूँ। और नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पे की गई थी? तो शिवरमन समिति की सिफारिश पे जो है तो नाबार्ड की स्थापना की गई थी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, Himachal Pradesh में हिमस्वान, हिमस्वान परियोजना भी चलाई गई थी, तो ये क्या है? तो हिमस्वान का, का फुल फॉर्म भी आपको ध्यान में रखनी है, Himachal state wide area network. तो ये Himachal में जो है तो कब शुरू हुआ था? तो ये Himachal में शुरू की गई थी 2008 में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 132 की बात करें, which of the following is known as a mushroom city of India? तो निम्न में से भारत का मशरूम शहर किसे जाना जाता है? तो मशरूम शहर जो है तो सोलन को जाना जाता है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से आपको यही नोट रखना है। कुछ और क्वेश्चंस की अगर बात करें, जैसे कि सर्वाधिक अदरक का उत्पादन Himachal में कहाँ पर किया जाता है? तो वो किया जाता है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में। उसी प्रकार आपसे पूछा जाता है कि सर्वाधिक सेब का उत्पादन किस जिले में किया जाता है? तो वो किया जाता है शिमला जिले में। शिमला जिले से मेरे माइंड में एक क्वेश्चन बन रहा है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि शिमला के हलोग में दिवाली के दूसरे दिन क्या होता है? तो दिवाली के दूसरे दिन, दिन जो है तो पत्थर का खेल मनाया जाता है, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 133 है। Himachal Pradesh has formulated hydro power policy in which year? तो Himachal Pradesh ने जल शक्ति नीति का गठन किस वर्ष में किया था? तो किस वर्ष किया था? तो वो किया था 2006 में। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, यह, यहीं, यहीं से संबंधित कुछ और भी क्वेश्चंस की अगर बात करें, जैसे कि Himachal Pradesh ने कब 100% विद्युतीकरण का लक्ष्य प्राप्त किया था? तो वो किया था 1988, 1988 में। उसी प्रकार आपसे पूछा जाता है कि Himachal Pradesh में कब जो है तो Himachal Pradesh electricity regulatory commission इसका गठन किया गया था? तो वो किया गया था 2001 में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। Himachal Pradesh state electricity board इसकी स्थापना Himachal में 1971 में की गई थी और Himachal Pradesh power corporation limited इसकी स्थापना 2006 में की गई थी। ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 134 की बात करें, Bhoti dialect is spoken in which district of Himachal Pradesh? तो Himachal Pradesh के किस जिले में भोटी भाषा बोली जाती है? तो भोटी भाषा कहाँ पर बोली जाती है? 134 का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, लाहौल स्पीति में बोली जाती है। लाहौल स्पीति में कुछ और भी बोलियाँ बोली जाती है, जिनमें एक तो भोटी ही आ जाती है, एक मनछत आ जाती है, ये भी आपको ध्यान में रखनी है, और एक गहरी आ जाती है और एक चागसा आ जाती है। ये सारी की सारी बोलियाँ कहाँ पर बोली जाती हैं? लाहौल स्पीति में बोली जाती हैं, जो कि आपको ध्यान में रखनी है।
कुछ और जिलों की भी अगर बात करें जिनमें एक तो आ जाता है सोलन। सोलन में एक तो बोली जाती है बघाटी बोली। कौन सी बोली जाती है? बघाटी बोली। और एक बोली जाती है हिंडूरी बोली। बिलासपुर में कौन सी बोली जाती है? तो वो कहलूरी बोली बोली जाती है। सिरमौर में जो है तो किस प्रकार की भाषा प्रचलित है? तो सिरमौर में एक तो धारटी लैंग्वेज है, ये जो है तो प्रचलित है। और एक और है वो है विश्वाई। कौन सी है? विश्वाई। ये भी आपको ध्यान में रखना है। शिमला में कौन कौन सी बोलियाँ बोली जाती हैं? तो एक तो आपको ध्यान में रखना है बराड़ी, ये कहाँ पर बोली जाती है? शिमला में। और एक क्योंथली, ये कहाँ पर बोली जाती है? तो ये भी शिमला में बोली जाती है। तो ये कुछ बोलियाँ मैंने आपको यहाँ पर बता दी जो कि आपको ध्यान में रखनी है। Question number one thirty five, Suhi folk song is a sung in praise of which of the following in Himachal Pradesh. तो Himachal Pradesh में निम्न में से किसकी स्तुति के लिए सूही लोकगीत गाया जाता है? तो यह रानी नैना देवी, इनकी याद में गाया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। रानी नैना देवी यह जो है तो कौन थी? तो यह चंबा के राजा साहिल वर्मन की जो है तो पत्नी थी। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और ये जो सूही, कई बार आपसे पूछा जाता है कि सूही मेला कहाँ पर लगता है? तो यह चंबा जिले में लगता है, ये आपको ध्यान में रखना है। और किस महीने में यह लगता है? तो यह अप्रैल मंथ में लगता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, कुछ मेलों की अगर बात की जाए जिनमें एक तो आ जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट पौड़ी मेला, ये कहाँ पर लगता है? तो यह लाहौल स्पीति के उदयपुर में लगता है। उसी प्रकार आपसे पूछा जाता है गोची मेला, ये कहाँ पर लगता है? तो यह लाहौल स्पीति के केलोंग में लगता है। और एक और आपसे पूछा जाता है खोजाला त्यौहार, ये मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। खोजाला त्यौहार जो है तो कहाँ पर मनाया जाता है? तो यह लाहौल स्पीति में ही मनाया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट त्यौहार और मेले आपको यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। कुछ और की भी अगर बात करें जिनमें एक तो आ जाता है सिप्पी मेला। सिप्पी मेला जो तो शिमला के मशोबरा में लगता है और यह मई महीने में लगता है। बाबा बड़भाग सिंह मेला कहाँ पर लगता है? तो यह ऊना के मैड़ी में लगता है, ये भी आपको पता चल गया। यहाँ से मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ। क्वेश्चन सबसे पहला है कि सिरमौर के पुरुवाला में कौन सा मेला मनाया जाता है? और दूसरा क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ स्कोडी, स्कोडी मेला कहाँ पर लगता है? ये दोनों के दोनों क्वेश्चन आप नीचे कमेंट्स में बताओ। तो देखो गाइज, ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में हमें Telegram और Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care.